संयुक्त किसान मोचा की सिंगु बॉर्डर पर आज बैठक होनी है और इसी बीच आपको बता दे कि आज कोई रणीदी बनेगी ऐसा माना जा रहा है संयुक्त किसान मोचा की सिंगू बॉर्डर पर बैठक होगी और इस बैठक में आंदुरन की आगी की रुरनीदी जो है वो तैह होगी बैठक में कोई बड़ा फैसला लिया जा सकता है फिश्री बैठक में पांस दश्री कमिटी का गठन हुआ था और MSP पर सलकार से बातशीद के लिए जो है कमिटी बनाए गई थी लेकिन आज एक बार फिर से सिंगू बॉर्डर पर संयुक्त किसान मोचा की ये बैठक होनी जा रही है जिसमें माना जा रहा है कि आंदुरन आगे किस तरह से चलेगा क्या कुछ जो है सहीं उसके सान मोचा की और से आगे कदम उठाये जाएंगे या अंदुलन की दिशा और दिशा क्या होगी इसको लेकर कोई ने कोई रुरनीती जो है वो आज की इस बैठक में बन सकती है देखिए सरकार से जो जैसे पीछे बात की चल रही थी या सरकार कदम दर कदम एक एक बात को जो मान रही थी कुछ मुद्धे पेंडिंग थे जिन पर चर्चा करनी बाकी थी उसके लिए पांच मेंबरी कमेटी बनाई थी तो अब दो दिन से सरकार ने बात नहीं की है और जो मुकदमे वापसी वाड़ा है और शहीदों को मौफ़े वाड़ा है उनको नोकरी वाड़ा है उस सारे मुद्धे पेंडिंग है कमेटी बनेगी तो कैसी कमेटी बनेगी क्या वो कमेटी करेगी क्या उसको दिकार होंगे इन सबों पर चर्चा करनी बाकी थी और चर्चा के लिए सरकार का भी तक कोई मेसी नहीं या पांच मेंबरी कमेटी बनाने के बाद भी तो अब स्केम की मीटिंग है और जैसे अंदोल ने पहले चलना तो उसी पटड़ी पे अंदोल को दोबारे से लिया आ जा सकता है अगर सरकार किसी तरह से बात नहीं करती है और बाकी मेरकी से फैसला होगा देखिए पांच मेंबरी कमेटी में यही तह हुआ कि सरकार का की अपच्छा थी कि वो चोड़ी कमेटी के साथ बात करेगी तो हमको चोड़ी मेटिंग करना है तो हमने छोटी कमेटी बना दी पांच रोगों की, परंतु उसके बाद तीन दिर हो गए है, सरकार की और से किसी प्रकार का कोई रिस्पॉंस नहीं आया है, हम लोगों ने छोटी कमेटी बना कर सरकार की पाले में गेंदान दी, भई अब बन गई है, आब बारता करिए, सरका मुगालते में कि कुछ लोग जाने लगे हैं अब अनुलन दिन काले गाउं खत्म हो गए तो सबकार मुगालता अलग कर दे अनुलन इससे ज्यादा चौगनी गती से हम चारू करेंगे और हमारे जो कारिक्रम है अभी तक संसंत मार्श का है अन्य गौण